हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको अपने चैनल Sanvi Ki Pathshala में। दोस्तों, आज हम लोग एक लिटरेरी टर्म्स पढ़ेंगे जिसका नाम है Conceit. तो इस वीडियो में हम लोग सरल से सरल शब्दों में Conceit क्या होता है और इसका यूज लिटरेचर फील्ड में कैसे किया जाता है उसके बारे में जानेंगे। दोस्तों, जैसे कि हम लोग हम लोगों ने पहले भी कई लिटरेरी टर्म्स पढ़ा, जैसे सटायर, इपिक, यूफोनी, कोकोफोनी एट्सेट्रा। उसमें हम लोग हम लोगों ने पहले डेली लाइफ से रिलेटेड एक एग्जाम्पल के थ्रू उस लिटरेरी टर्म्स को पहले समझा था। उसके बाद उसके डिफिनेशन पे गए और पूरी डिटेल से समझे। उस ठीक उसी प्रकार Conceit में भी हम लोग पहले डेली लाइफ का एक एग्जाम्पल लेंगे, उसके बाद हम इस लिटरेरी टर्म्स की डिफिनेशन पे जाएँगे और इसे डीपली से एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों, चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, आप लोग बहुत ही ज़्यादा फैमिलियर होंगे लवर और बिलवड से। तो दोस्तों, एक लवर है, वो अपनी बिलवड से कहता है कि जो तुम्हारी गाल है वो सेब की तरह है। मतलब जो लवर है वो अपनी बिलवड की गाल की तुलना एक एप्पल यानी कि सेब से करता है। तो दोस्तों, आपको सुनने में बहुत ही अजीब लगी होगी कि आखिर वो अपनी बिलवड की गाल की तुलना हार्ड वस्तु, क्योंकि सेब तो हार्ड होता है, तो उससे क्यों कर रहा है, बल्कि उसे तो करना चाहिए कि उसकी गाल है सो रोज़ मतलब गुलाब की पंखुड़ियों की जैसा है, लेकिन वह सेब से क्यों कर रहा है। तो दोस्तों, इस टर्म को हम लोग Conceit बोलते हैं, यानी एक ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन दूसरे ऑब्जेक्ट से करना जो बहुत ही दोनों डिफरेंट हो। तो आइए पहले हम इसके डिफिनेशन को जानते हैं और इस टर्म को और भी क्लियर करते हैं। Conceit, A figure of a speech in which two vastly different objects are linked together with the help of simile or metaphors. मतलब जो Conceit है वो एक फिगर ऑफ स्पीच है जिसमें दो वास्टली दो डिफरेंट ऑब्जेक्ट को लिंक किया जाता है एक साथ with the help of simile और मेटाफर के साथ। फंक्शन ऑफ Conceit, Conceit के क्या फंक्शन है? तो Conceit develops a comparison which is extendingly exceedingly, sorry दोस्तों प्रोनाउंसिएशन नहीं हो पा रहा है, unlikely but is nothing less intellectually imaginative.
मतलब जो Conceit है वो कंपैरिजन डेवलप करता है दो ऑब्जेक्ट के बीच जो बिल्कुल ही दोनों अलग हो। Conceit examples have a surprising or shocking effect on the reader because they are novel comparison unlike the conventional comparison made in simile and metaphor. यानी जो Conceit है उसके एग्जाम्पल रीडर को एक शॉकिंग और सरप्राइजिंग इफेक्ट देता है, जो कि दो डिफरेंट ऑब्जेक्ट की तुलना की जाती है, जो बहुत ही शॉकिंग होती है एक रीडर के लिए। Allow reader to look at thing in a new way. और जो Conceit है वो रीडर को एक न्यू थिंग और एक न्यू नज़रिए से देखने दिखाता है रीडर को Conceit. दोस्तों यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, a broken heart is like damage clock, मतलब एक टूटा हुआ दिल जैसे एक डैमेज क्लॉक। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए कंपैरिजन तो आपको समझ में नहीं आता होगा कि जो किसी का दिल टूटा है तो उसका कंपैरिजन एक डैमेज क्लॉक से कर दिया गया है, तो दोनों डिफरेंट थिंग है और इससे कोई तालमेल नहीं है दोनों का। तो इस, इस प्रकार के सेंटेंसेस, सेंटेंस को हम लोग Conceit बोलेंगे। अब आइए देखिए लिटरेचर में इसका कैसे यूज किया जाता है। तो जॉन डन, दोस्तों जो जॉन डन है वो Conceit के लिए बहुत ही फेमस है और जो जॉन डन है वो मेटाफिजिकल पोइट है और Conceit के लिए बहुत ही फेमस है। तो उन्होंने एक पोएम लिखा है जिसमें पोएम का नाम है ए वैलेडिक्शन फॉरबिडिंग मॉर्निंग, जिसमें उन्होंने Conceit का यूज़ किया है और उन्होंने एक कंपास लिया है और कंपास का जो, चूँकि देखिए दो, दोस्तों कंपास का फिगर, ये रहा कंपास का फिगर। तो जॉन डन ने बोला है कि जो कंपास का जो दो लेग है, वन और टू, तो इसमें जो फिक्स्ड वाला है वो एक लवर है और जो, जो फिक्स्ड नहीं है वो उसकी बिलवेड है। तो आप सोचिए कि कोई भी, कोई भी राइटर है या फिर पोइट है वो इस टाइप का एग्जाम्पल तो नहीं लेते हैं कि कंपास से दो, कंपास के दो लेग से बिलवेड और लवर का कंपैरिजन। तो जॉन डन ने इस टाइप का एग्जाम्पल लेके एक यूनिक कॉन्सेप्ट दिया है जिसका नाम है Conceit.
दोस्तों देखिए इसमें एग्जाम्पल में दिखाया गया है, जो कंपास है, he compares the relationship between two lovers to the leg of a compass. मतलब जो कंपास है उसमें जो दो लेग है वो एक लवर एक बिलवेड है, जो एक Conceit दिखाता है। दोस्तों एक और एग्जाम्पल जॉन डन का the flea एक पोएम है जिसमें वो बताते हैं कि फ्ली, देखिए पहले फ्ली का फिगर देखिए दोस्तों, ये है फ्ली। तो फ्ली पोएम में जॉन डन ने बताया है कि बताया है कि जो फ्ली है वो एक मेल का जो मतलब लवर का खून पीता है और फिर उसकी बिलवेड का खून पीता है। तो दोनों बिना रिलेशनशिप में आए हुए भी वो दोनों रिलेशनशिप में, फिजिकल रिलेशनशिप में आ जाते हैं, क्योंकि वो जो कीड़ा है, फ्ली है, वो दोनों का खून पिया है। तो दोस्तों ये हुआ Conceit, मतलब दो जो आपने सोचा भी नहीं हो वैसा एग्जाम्पल लेके शो करना दो थिंग पे, वो Conceit कहलाता है। इसकी एग्जाम्पल को हम लोग पूरा पढ़ते हैं। John Donne flea which has sucked blood from the male speaker and his female lover to serve as an extended metaphor for the relationship between them. मतलब जो फ्ली है वो कीड़ा, वो दोनों का खून पीता है, तो दोनों ने आपस में रिलेशनशिप में आ गए हैं, वो ऐसा बताते हैं जो Conceit दर्शाता है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ कि यह टर्म आपको समझ में आया होगा, और कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। और दोस्तों आपको मेरी जो एग्ज़ाम्पल मैंने जो शुरू में दिया वो आपको कैसा लगा वो ज़रूर बताएं, और वीडियो पसंद आए तो like share and subscribe ज़रूर करें। तो दोस्तों ये जो टर्म है Conceit, वो ग्रेजुएशन सेमेस्टर वन जो पेपर फर्स्ट है सेक्शन बी का टर्म्स है। तो ग्रेजुएशन में आपको पूछे जाएंगे शॉर्ट नोट्स जो फाइव नंबर के होते हैं। तो आपको मैंने जो ये, अ, सारे नोट्स प्रोवाइड किए हैं वो, वो ऑथेंटिक नोट्स हैं। अ, आप ये सबको लिख देना, आपको फाइव मार्क्स ज़रूर मिलेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं आगे हम लोग वीडियो में एक नई लिटरेरी टर्म्स के साथ। सो तब तक बने रहे मेरे वीडियो के साथ। So thank you, bye bye, tata, take care.